दोस्तों, अगर आप axis bank के कस्टमर हैं, यानी कि आपका बैंक खाता axis bank में है, और दोस्तों आप axis bank की यहाँ पर जो है मोबाइल एप्लीकेशन यानी कि मोबाइल बैंकिंग में Registration करना चाहते हो फर्स्ट टाइम, यानी कि उसको यूज़ करना चाहते हो, तो वो किस प्रकार से करोगे, इसमें फर्स्ट टाइम Registration किस प्रकार से करोगे, उसी का कंप्लीट प्रोसेस इस वीडियो में आपको देखने को मिलने वाला है। स्टेप बाय स्टेप आपको समझाने वाला हूँ मैं आपको, इसलिए दोस्तों वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक ज़रूर से वॉच करना है आपको, तभी आपको कंप्लीट प्रोसेस समझ में आएगा और आप एक सक्सेसफुल Registration अपने axis bank का जो मोबाइल ऐप है उसमें कर पाओगे। तो दोस्तों यहाँ पर वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, वीडियो को लाइक कर दो, चैनल पे पहली बार है तो यार चैनल को जरूर से सब्सक्राइब कर लेना और बेल आइकन को प्रेस कर लेना, क्योंकि दोस्तों आपको हमारे चैनल पर बैंक से जुड़ी प्रॉब्लम और फाइनेंस के ऊपर वीडियोस मिलती रहती है। तो दोस्तों यहाँ पर axis bank का जो मोबाइल ऐप है उसमें Registration करने से पहले मैं आपसे एक छोटी सी बात बता देता हूँ कि आपके पास जो axis bank में रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर है वो आपके फ़ोन में होना ज़रूरी है, जिसमें आप axis bank का मोबाइल ऐप यूज़ करने वाले हो, ठीक है, जिसमें आप फर्स्ट टाइम Registration करने वाले हो, क्योंकि उसी की मदद से आप यहाँ पर उसमें रजिस्टर्ड कर पाओगे, क्योंकि वो ऑथेंटिकेट करता है कि ये इस फ़ोन में ही सिम कार्ड है, यानी वो रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर है या नहीं है, ठीक है। तो ये एक सिक्योरिटी पर्पस की वजह से आपका यहाँ पर चेक होता है, इसलिए वो नंबर आपके उस मोबाइल में होना ज़रूरी है, ठीक है। तो और उस मोबाइल नंबर में आपका रिचार्ज होना भी ज़रूरी है, क्योंकि एक ओटीपी की मदद से वो जो है यहाँ पर ऑथेंटिकेट करता है कि ये सिम इसी मोबाइल में है। तो दोस्तों मैंने आपको बता दिया है, ठीक है, ये चीज़ें होनी ज़रूरी है। अब दोस्तों बिना किसी देरी के बढ़ते हैं वीडियो में मेन प्रोसेस की ओर। तो अब चलते हैं जल्दी से मेन प्रोसेस को और स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों बढ़ते हैं वीडियो में मेन प्रोसेस की ओर।
तो दोस्तों हम आ गए हैं अपने मोबाइल फ़ोन की स्क्रीन पर। Axis bank में अगर आपको मोबाइल बैंकिंग के लिए Registration करना है तो सबसे पहले आपके पास एक्सिस मोबाइल ऐप होना ज़रूरी है। कुछ इस प्रकार का आइकन देखने को मिलेगा, ओपन axis bank, ठीक है, जो कि अभी अपडेटेड यहाँ पर आइकन है एक्सिस मोबाइल बैंक का, ठीक है। तो ये एक्सिस मोबाइल के नाम से ऐप आता है, आप यहाँ पे सर्च कर सकते हो axis bank ऐप के नाम से, फर्स्ट ऐप आएगा ये, ठीक है। तो इसको इंस्टॉल हम कर लेते हैं। तो ये इतना इंस्टॉल हो रहा है, वीडियो को जल्दी से लाइक कर दो, चैनल को सब्सक्राइब कर दो। तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हो कि हमारा यहाँ पर इंस्टॉल हो रहा है। तो दोस्तों आप देख सकते हो कि हमारा यहाँ पर एप्लीकेशन इंस्टॉल हो गया है। अब हम इसको ओपन कर लेते हैं। तो दोस्तों हम जैसे ही ओपन करते हैं तो मैं भी दिखा देता हूँ, कुछ इस प्रकार का इंटरफेस हमारे सामने ओपन हो जाता है। तो दोस्तों आप देख सकते हो कि यहाँ पर स्किप कर देना है आपको और यहाँ पर इसको अलाउ कर देना है, ठीक है, परमिशन मांगता है। अब यहाँ पर login into your Axis account, तो इस पर आपको क्लिक कर देना है। फिर यहाँ पर आपको परमिशन देनी है, इसको अलाउ कर देना है। अब कुछ इस प्रकार का इंटरफेस आएगा। अब मेरे फ़ोन में जो है दो सिम पड़े हुए हैं, ठीक है, तो जो मेरा नंबर axis bank से लिंक है, ठीक है, तो उस नंबर से कोई मुझे यहाँ पर सेलेक्ट करना है। तो यहाँ पर जो मेरा है जियो वाला नंबर axis bank से लिंक है, तो मैं अपना जियो वाला सेलेक्ट कर लेता हूँ। अगर आपके फ़ोन में एक सिम होगा तो एक सिम बना हुआ आएगा, दो सिम होंगे तो दो सिम आएंगे। तो इसलिए मैंने आपको पहले ही बता दिया है, वो मोबाइल नंबर आपके जो है आपके फ़ोन में होना ज़रूरी है जिसमें आप axis bank का मोबाइल ऐप यूज़ कर रहे हो। तो यहाँ पर मैं अपना सेलेक्ट कर लेता हूँ। दोस्तों आप देख सकते हो कि मैं यहाँ पर नीचे कंटिन्यू के बटन पर जैसे ही क्लिक करता हूँ तो यहाँ पर अलाउ का मैसेज आ रहा है, इसको मैं अलाउ कर देता हूँ।
तो दोस्तों जैसे ही मैं इसको अलाउ करता हूँ तो यहाँ पर कुछ प्रोसेस होगी और एसएमएस डिलीवर्ड, यहाँ पर एक एसएमएस चला गया मेरे रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पर, वो एसएमएस यहाँ पर वेरीफाई करेगा। दोस्तों जैसे ही आपका मोबाइल नंबर वेरिफिकेशन कंप्लीट हो जाएगा, यानी सिम वेरिफिकेशन कंप्लीट हो जाएगा, तो उसके बाद दोस्तों कुछ इस प्रकार का पेज आएगा आपके सामने। तो यहाँ पर दोस्तों आपको अपना नाम नाम टाइप कर लेना है और नीचे आपको दोनों कंडीशनों पर टिक करके नीचे सिंपल कंटिन्यू के बटन पर क्लिक कर देना है। दोस्तों आप जैसे ही कंटिन्यू के बटन पर क्लिक करोगे तो यहाँ पर आपके सामने सिक्स डिजिट का एम पिन बनाने का ऑप्शन आ जाएगा। तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हो कि हमारे सामने सिक्स डिजिट एम पिन बनाने का ऑप्शन आ गया है। तो अब आपको यहाँ पर सिक्स डिजिट का एम पिन बना लेना है। इस एम पिन की मदद से ही आप इस एप्लीकेशन में लॉगिन कर पाओगे। तो इस एम पिन को याद रखना है, दोनों में सेम एम पिन डालकर इसको एम पिन को क्रिएट कर लेना है। अब दोस्तों एम पिन सक्सेसफुल क्रिएट करने के बाद दोस्तों आपको इसको एप्लीकेशन को दोबारा से ओपन करना है और यहाँ पर दोस्तों आपको एम पिन डालकर इसमें लॉगिन हो जाना है, जो अभी आपने एम पिन बनाया है। दोस्तों हमने अपना एम पिन डाल दिया है और इसमें हम देख सकते हो कि इसमें लॉगिन हो गए हैं और हमारा बैलेंस भी यहाँ पर शो हो गया है। अब दोस्तों यहाँ पर आपको इसमें क्या करना है, अब दोस्तों इसमें अगर आप कोई सर्विसेज यूज़ करना चाहते हो, जैसे कि यहाँ पर देख सकते हो क्रेडिट कार्ड या सर्विसेज सेंड मनी, तो दोस्तों जैसे ही आप इस पर क्लिक करोगे तो यहाँ पर दोस्तों आप इस सर्विसेज को यूज़ कर सकते हो, लेकिन आपको यहाँ पर एक बार ऑथेंटिकेशन प्रोसेस को कंप्लीट करना होगा, ठीक है। तो इसको आपको प्रोसीड पर क्लिक कर देना है, ठीक है। ये एक मेन स्टेप है, इसको आपको ज़रूर से देख लेना है। अब यहाँ पर तीन ऑप्शन मिलते हैं, ओटीपी के माध्यम से कर सकते हो, internet banking, debit card. OTP के माध्यम से आपको कस्टमर आईडी डालनी होगी, ठीक है, और यहाँ पर प्रोसीड कर देना होगा, और यानी कि आपके रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी आएगा, उसकी मदद से कर सकते हो। इंटरनेट बैंकिंग में आपको यहाँ पर लॉगिन आईडी और पासवर्ड डालना होगा, और डेबिट कार्ड में आपको यहाँ पर अपने डेबिट कार्ड की detail, card number, card expiry, ATM pin डाल देना है। तो इस तरीके से आप इसमें वेरीफाई कर सकते हो। तो हम यहाँ पर atm card की मदद से वेरीफाई करने वाले हैं। तो दोस्तों यहाँ पर हमने अपने कार्ड की डिटेल डाल दी है। उसके बाद यहाँ पर नीचे कंटिन्यू के बटन पर हम क्लिक कर देते हैं। तो दोस्तों जैसे ही हम कंटिन्यू के बटन पर क्लिक करेंगे तो आप देख सकते हो कि यहाँ पर एक प्रोसेस होगा और यहाँ पर हमसे एम पिन मांगा जा रहा है, जो भी हमने शुरू में स्टार्टिंग में एम पिन डाला है, तो वो एम पिन हम यहाँ पर डाल देते हैं। तो दोस्तों हमने अपना एम पिन डाल दिया है। आप देख सकते हो कि यहाँ पर दोस्तों इस तरीके से अब सर्विसेज भी हमारे सामने ओपन हो जाएंगी, यानी कि हमने इसका ऑथेंटिकेट, एप्लीकेशन ऑथेंटिकेट वो पूरा कर लिया है। तो ये प्रोसेस आपको ज़रूर से याद रखना है, लास्ट वाला स्टेप। इसके बिना आप कोई भी सर्विसेज यहाँ पर यूज़ नहीं कर पाओगे, जैसे कि my account, chequebook services, credit card, कोई सी भी सर्विसेज पर आप क्लिक करोगे तो आपको वहाँ पर जो है ऐप ऑथेंटिकेट मांगेगा। तीन प्रोसेस से आप अपना ऐप ऑथेंटिकेशन प्रोसेस कंप्लीट कर सकते हो, जो कि मैंने बताया है कस्टमर आईडी, ओटीपी के माध्यम से, और दोस्तों वहाँ पर आपको डेबिट कार्ड के माध्यम से और या इंटरनेट बैंकिंग के माध्यम से, तो इन तीनों से आप कर सकते हो। तो उम्मीद करता हूँ कि आप इस प्रकार से आपने कंप्लीट axis bank का जो मोबाइल एप्लीकेशन है उसमें Registration करना सीख लिया होगा, जिसको भी आपने फर्स्ट टाइम अगर आप ट्राई कर रहे होंगे तो।
तो दोस्तों उम्मीद करता हूं कि अगर वीडियो आपने यहाँ तक कंप्लीट देख लिया तो आपको समझ आ गया होगा किस प्रकार से आप अपने axis bank में फर्स्ट टाइम जो है Registration कर सकते हो। तो अगर वीडियो देखकर हेल्प मिली है तो यार वीडियो को लाइक कर दो, चैनल पर पहली बार चैनल को सब्सक्राइब कर दो और बेल आइकन को प्रेस कर दो। मिलते हैं आपसे एक नेक्स्ट वीडियो में नई अपडेट के साथ, जब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।